नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 23 जनवरी, दिन सोमवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। राज्य के पशुपालकों को मिलेगा प्रशिक्षण। स्कूल में बच्चों को लड़का लड़की से नहीं कर पाएंगे संबोधित। अपनी मांग को लेकर एसटीईटी अभ्यर्थी भैंस लेकर पहुंचे राजद ऑफिस। बीजेपी में शामिल होने की अटकलों पर उपेंद्र कुशवाहा का जवाब। आईसीसी ने 2028 ओलंपिक के लिए छह टीमों की स्पर्धा कराने की सिफारिश की। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Jeevika में इकहत्तर पदों पर आई Vacancy. Jeevika में रोजगार को लेकर एक अच्छी खबर है। बता दें कि इकहत्तर पदों पर नियुक्ति निकाली गई है, जिसके लिए आवेदन करने की अंतिम तिथि 28 जनवरी 2023 तक निर्धारित की गई है। वहीं इसमें चयनित होने के बाद अभ्यर्थी से पैनल इंटरव्यू लिया जाएगा, जिसके लिए तारीख 28 जनवरी से 2 मार्च तक निर्धारित की गई है। इस Vacancy से जुड़ी हुई और भी जानकारी लेने के लिए अभ्यर्थी आधिकारिक website W W dot B R L P S dot in पर जाकर चेक कर सकते हैं। इसमें आवेदन करने के लिए आयु सीमा 30 वर्ष की निर्धारित की गई है। राज्य के पशुपालकों को मिलेगा प्रशिक्षण। राज्य में रोजगार को बढ़ावा दिया जा सके, इसके लिए पशुपालन एवं मत्स्य संसाधन विभाग के द्वारा चालू वित्तीय वर्ष 2022-23 में पशुपालकों को कौशल विकास मिशन में पंजीकृत प्रशिक्षण प्रदाता संस्थानों के माध्यम से प्रशिक्षण देने की योजना बनाई गई है। इसके तहत चालू वित्तीय वर्ष 2022-23 मई 1650 पशुपालकों को प्रशिक्षण दिया जाएगा। इसके तहत चालू वित्तीय वर्ष 2022-23 में 1650 पशुपालकों को प्रशिक्षण दिया जाएगा, जिनकी उम्र 15 से उनसठ वर्ष के बीच होगी। प्रशिक्षण के दौरान पशुपालकों को पशुधन सेवा प्रदाता, ब्रॉयलर पोल्ट्री फार्म, बकरी पालन, कृत्रिम गर्भाधान तकनीशियन, डेयरी किसान, उद्यमी जैसे कई चीजों से जुड़ी बातों का प्रशिक्षण दिया जाएगा। वहीं पशुपालकों को 80 घंटे का प्रशिक्षण दिए जाने के बाद प्रमाण पत्र भी दिया जाएगा। Bihari Birthday Special में आज हम बात करेंगे संदीप दास के बारे में। संदीप दास का जन्म आज ही के दिन 1971 में हुआ था। यह एक भारतीय तबला वादक और संगीतकार जो वर्तमान में बोस्टन, मैसाचुसेट्स, संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है। Silk Road Ensemble Sing Me Home के लिए यो यो मा के साथ उनके सहयोग ने उनसठवें ग्रैमी अवार्ड्स 2017 में सर्वश्रेष्ठ विश्व संगीत एल्बम के लिए ग्रैमी पुरस्कार जीता। इससे पहले उन्हें 2005 और 2009 में दो बार ग्रैमी अवार्ड के लिए नामांकित किया गया था। संदीप दास की रचनाएं संगीत की पश्चिमी और भारतीय दोनों शैलियों को प्रदर्शित करती है। उन्होंने पिछले कुछ वर्षों में साल मित्रा सहित कई रचनाओं की रचना की है। अब खनन को मिलेगा उद्योगों का दर्जा। राज्य सरकार की उद्योगों की प्राथमिक सूची में बदलाव करते हुए अब उसमें खनन आधारित उद्योगों को भी स्थान दिया जाएगा। बता दें कि अब राज्य सरकार खनन को उद्योग का दर्जा देगी और साथ ही खनन उद्योग लगाने वाले लोगों को उद्योगों को लगाने वाले लोगों की तरह प्रोत्साहन राशि सरकार की ओर से दी जाएगी। इसके लिए खान एवं भूतत्व विभाग के द्वारा मसौदा तैयार किया जा रहा है।
मिली जानकारी के अनुसार जल्द ही इस संबंध में कैबिनेट में प्रस्ताव भेजा जाएगा और वहां से स्वीकृति मिलने के बाद इस पर अमल भी शुरू किया जाएगा। खनन को उद्योग का दर्जा मिलने से बिहार में बड़ी संख्या में निवेशक निवेश करने के लिए आकर्षित होंगे और इससे यहाँ के लोगों को रोजगार भी मिलेगी और साथ ही यहाँ आर्थिक गतिविधियां भी बढ़ेंगी। बताते चले कि खनन को उद्योग का दर्जा मिलने के बाद खनिज विकास निगम भी अपने स्तर से खनिज आधारित उद्योग लगाने के पहल की शुरुआत करेगी। बक्सर जिले के मंदिर से चोरी हुई मूर्ति मिली। चोरों का मनोबल इतना बढ़ चुका है कि वे अब मंदिरों में भी चोरी करने से बाज नहीं आ रहे हैं। मामला बिहार के बक्सर जिले के बड़का धकाई क्षेत्र में कृष्णा ब्रह्म थाना क्षेत्र का है। यहाँ चोरों ने देर रात में अष्टधातु के चार मूर्तियों की चोरी की। बता दें कि इन मूर्तियों की कीमत करोड़ों में थी। ग्रामीणों को इस बात का पता तब चला जब वे सुबह में पूजा करने के लिए वहां पहुंचे। इसकी वजह से एनएच चौरासी को आक्रोशित ग्रामीणों ने जाम कर दिया था। एसएसपी श्रीराज ने ग्रामीणों को भरोसा दिलाया था कि मूर्ति को जल्द ही ढूंढ लिया जाएगा। बता दें कि अब मूर्ति को बरामद कर लिया गया है। बता दें कि अष्टधातु के इन मूर्तियों को भोजपुर के पुलिस द्वारा एक कार की डिक्की से आरा छपरा के कोइलवर के समीप बरामद किया गया है तथा मूर्ति के साथ चार गिरोह के सरगना को भी पकड़ लिया गया है। क्या डीएमसीएच के जमीन पर ही बनेगा AIIMS? इन दिनों मुख्यमंत्री अपनी समाधान यात्रा पर है। दरभंगा के डीएमसीएच परिसर में बनने वाले AIIMS को अब डीएमसीएच में नहीं बनाकर शहर के ही दूसरे स्थान पर बनाए जाने वाली बात को उन्होंने दरभंगा में अपनी यात्रा के दौरान साफ कर दिया था। इस घोषणा के बाद राजनीतिक गलियारे में कुछ लोग इस बयान से खुश हैं तो कुछ लोगों में से इसे लेकर थोड़ी नाराजगी भी देखी जा रही है। बता दें कि इसे लेकर राजद में खुशी का माहौल है तो बीजेपी में ठीक इसके उल्टे नाराजगी का माहौल है। वहीं इस बीच कांग्रेस प्रवक्ता प्रेमचंद्र मिश्र का बयान सामने आया है। उन्होंने कहा कि कोई कुछ भी कहे लेकिन AIIMS डीएमसीएच वाली प्रस्तावित जमीन पर ही बनेगी। इस मामले को लेकर उन्होंने बिहार के उप मुख्यमंत्री और स्वास्थ्य मंत्री तेजस्वी यादव से बात करने के साथ साथ सदन में भी प्रश्न खड़े किए थे। प्रधानाध्यापक की परीक्षा में हुआ बदलाव। बिहार के सरकारी स्कूल में प्रधानाध्यापक की नियुक्ति के लिए ली जाने वाली परीक्षा के नियमों में शिक्षा विभाग के द्वारा बदलाव किया गया है। बता दें कि किए गए बदलाव के अनुसार अब कम अनुभव वाले भी माध्यमिक शिक्षक और उच्च माध्यमिक शिक्षक इस परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। विभाग के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार पहले प्रधानाध्यापक के पद पर नियुक्ति के लिए माध्यमिक शिक्षकों को दस वर्ष की सेवा एवं उच्च माध्यमिक शिक्षकों को आठ वर्ष की सेवा देना आवश्यक था, जिसे अब घटाकर माध्यमिक शिक्षकों के लिए आठ वर्ष तथा उच्च माध्यमिक शिक्षकों के लिए चार वर्ष का अनुभव लेना आवश्यक कर दिया गया है। मालूम हो कि बिहार लोक सेवा आयोग यानी कि बीपीएससी के द्वारा हाल ही में इसी आधार पर आवेदन लेकर परीक्षा ली गई थी। बिहारी पर्यटन में आज हम बात करेंगे vaishali के बारे में। vaishali बिहार प्रांत के vaishali जिला में स्थित एक गांव है। ऐतिहासिक स्थल के रूप में प्रसिद्ध यह गांव Muzaffarpur से अलग होकर 12 अक्टूबर 1972 को vaishali के जिला बनने पर इसका मुख्यालय हाजीपुर बनाया गया। वज्जिका यहाँ की मुख्य भाषा है। ऐतिहासिक प्रमाणों के अनुसार vaishali में ही विश्व का सबसे पहला गणतंत्र यानी रिपब्लिक कायम किया गया था। भगवान महावीर का जन्मस्थली होने के कारण जैन धर्म के मतावलंबियों के लिए vaishali एक पवित्र स्थल है। भगवान बुद्ध का इस धरती पर तीन बार आगमन हुआ। यहाँ उनकी कर्म भूमि भी थी। महात्मा बुद्ध के समय सोलह महाजनपदों में vaishali का स्थान मगध के समान महत्वपूर्ण था। अंतिम महत्वपूर्ण बौद्ध एवं जैन स्थल होने के अलावा यह जगह पौराणिक हिंदू तीर्थ एवं पाटलिपुत्र जैसे ऐतिहासिक स्थल के निकट है। आज vaishali पर्यटकों के लिए भी बहुत ही लोकप्रिय स्थान है। vaishali में आज दूसरे देशों के कई मंदिर भी बने हुए हैं। स्कूल में बच्चों को लड़का लड़की से नहीं कर पाएंगे संबोधित। एक ऐसी योजना तैयार की जा रही है जिससे ट्रांसजेंडरों को समानता मिलेगी और स्कूलों में होने वाले लैंगिक भेदभाव भी कम होंगे। इस योजना के तहत स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों के लिए वैसे समावेशी भाषा का प्रयोग किया जाएगा जिससे किसी विशेष लिंग का संबोधन न हो। इन इन समावेशी शब्दों में बच्चे या छात्र जैसे शब्द शामिल होंगे। राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद द्वारा इस योजना को लेकर एक नया और अलग मॉड्यूल तैयार किया गया है। इस मॉड्यूल के तहत कहा गया है कि अक्सर स्कूलों में शिक्षकों या अन्य द्वारा बच्चों को लड़का या लड़की शब्द से संबोधित करते हैं तो ट्रांसजेंडरों छात्रा के साथ लैंगिक भेदभाव हो जाता है। अपनी मांग को लेकर एसटीईटी अभ्यर्थी भैंस लेकर पहुंचे राजद ऑफिस। एसटीईटी अभ्यर्थी लगातार अपनी बहाली वाली मांगों को लेकर बिहार में आंदोलन कर रहे हैं। वे अपनी मांग को लेकर राजद पार्टी ऑफिस के पास हंगामा कर रहे हैं। उनकी मांग है कि वे बिहार के शिक्षा मंत्री और राजद विधायक से मिले। इनका कहना है कि सरकार के आगे बीन बजाना भैंस के आगे बीन बजाने के बराबर है, इसलिए आज वे सरकार को जगाने के लिए राजद दफ्तर के सामने भैंस लेकर आए हैं। इसे लेकर विभाग द्वारा भी कदम उठाए जाते हैं, लेकिन अब तक कोई भी सुधार इसमें नहीं नजर आ रहे हैं। इसलिए बिहार में लचर व्यवस्था को देखते हुए अक्सर सवाल उठा जाते रहा है। गणतंत्र दिवस को लेकर patna Airport पर हाई अलर्ट जारी। बिहार की राजधानी पटना में एयरपोर्ट पर सुरक्षा 26 जनवरी यानी गणतंत्र दिवस को लेकर खुफिया एजेंसी के अलर्ट के बाद बढ़ा दी गई है। डॉग स्क्वाड पैच डॉग स्क्वाड द्वारा patna Airport पर आने वाली सभी गाड़ियों की जांच की जा रही है। इस, इसकी जांच सीआईएसएफ के जवानों द्वारा मुस्तैदी से किया जा रहा है। बता दें कि यह जांच सुरक्षा के लिहाज से किया जा रहा, क्योंकि यहां कई शहरों के लिए लगभग छियालीस जोड़े विमान का परिचालन होता है और इस लिहाज से हजारों लोगों का आना जाना एयरपोर्ट पर होता रहता है। गणतंत्र दिवस के अवसर पर कोई अनहोनी न हो, इसलिए एयरपोर्ट अथॉरिटी पहले से ही पूरी तरह से सतर्क है। 26 जनवरी और सरस्वती पूजा पर हुड़दंगे करने वालों की खैर नहीं। इस बार 26 जनवरी के दिन ही सरस्वती पूजा भी है। बता दें कि यह दोनों ही पर्व विद्यार्थी जीवन में बड़ा ही महत्वपूर्ण होता है, इसलिए इस अवसर पर विद्यार्थी इसे बड़े ही धूमधाम से मनाते हैं। लेकिन कई बार लोगों के द्वारा कई ऐसे क्रियाकलाप भी होते हैं जो लोगों को आपत्तिजनक लगते हैं, जैसे जबरदस्ती चंदा काटना, तेज लाउड स्पीकर बजाना, विसर्जन के दौरान हुड़दंगे करना। मालूम हो कि पिछले बार सरस्वती पूजा के दौरान काफी हंगामा हुआ था, इसलिए प्रशासन इस बार सख्त दिख रही है। बता दें कि इस बार ये सब क्रियाकलाप बर्दाश्त नहीं किया जाएगा और कार्रवाई भी की जा सकती है। मानवजीत सिंह ढिल्लो, जो कि पटना के वरीय पुलिस अधीक्षक है, उन्होंने बताया कि जिले में साढ़े तीन हजार सरस्वती प्रतिमा बैठाने का रजिस्ट्रेशन करवाया गया है। साथ ही साथ किस रूट से मूर्ति विसर्जन के लिए ले जाना है, इसका भी रूट तय किया गया है।
मुख्यमंत्री बिहार दर्शन योजना 2022-23 के तहत 11 करोड़ रुपए की राशि स्वीकृत। मुख्यमंत्री बिहार दर्शन योजना के तहत राज्य के अड़तीस जिलों के कुल पचपन सौ राजकीय, राजकीयकृत अल्पसंख्यक नव उत्क्रमित माध्यमिक, उच्च माध्यमिक विद्यालय एवं अनुदानित माध्यमिक विद्यालय के छात्र छात्राओं को भ्रमण पर ले जाया जाता है। बता दें कि इसके लिए वित्तीय वर्ष दो हजार बाईस तेईस में शैक्षणिक भ्रमण के तहत शिक्षा मंत्री के द्वारा ग्यारह करोड़ रुपए की स्वीकृति दे दी गई है, जिसमें प्रति विद्यालय बीस हजार रुपए को दर के निर्धारित किया गया है। इसके साथ ही शिक्षा विभाग के द्वारा सभी स्कूलों को यह निर्देश दिया गया है कि राशि केवल छात्र छात्राओं के शैक्षणिक भ्रमण योजना पर ही किया जाए। आज से बढ़ेगा दिन का तापमान। बिहार में पिछले 20 दिनों से जारी ठंड से कहर से राहत की उम्मीद बढ़ गई है। मौसम विभाग के अनुसार सोमवार से यानी कि आज से दिन के तापमान में बढ़ोतरी होने के आसार हैं। दिन में धूप निकलेगी लेकिन रात में तापमान गिरेगा। वहीं न्यूनतम तापमान में बढ़त की भी संभावना जताई गई है। राज्य की कुछ ऐसे इलाके हैं जहां मौसम सामान्य रहने की उम्मीद है, बल्कि राज्य के उत्तर पूर्व, उत्तर मध्य, दक्षिण मध्य और दक्षिण पूर्व भागों में सुबह के समय अगले दो दिनों तक कोहरा छाए रहने की संभावना है। पांच दिनों के दौरान प्रदेश के न्यूनतम तापमान में दो से पांच डिग्री की वृद्धि होने के आसार हैं। nawada में नीतीश कुमार ने लिया विकास योजनाओं का जायजा। बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपनी समाधान यात्रा के दौरान nawada पहुंचे, जहां उन्होंने विभिन्न विभागों के अंतर्गत चल रही विकास योजनाओं का जायजा लिया और साथ ही मुख्यमंत्री ने विभिन्न Jeevika समूह की दीदियों द्वारा लगाई गई प्रदर्शनी का भी अवलोकन किया। इसके अलावा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा सतत जीविकोपार्जन योजना अंतर्गत 545 लाभान्वित परिवार हेतु एक करोड़ इक्यानवे लाख रुपए का चेक और Jeevika दीदियों को सतत जीविकोपार्जन योजना का किट प्रदान किया गया। मुख्यमंत्री ने बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना के लाभुकों एवं कुशल युवा कार्यक्रम के तहत प्रशिक्षित छात्रों को सर्टिफिकेट प्रदान किया। इस दौरान उन्होंने पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा कि हम लोग सभी जिलों में जाकर एक एक कर सभी चीजों को देख रहे हैं और यह पता कर रहे हैं कि किस जिले में कितना काम किया गया है। रोहिणी हुई भावुक, कहा पिता पर लगा घोटाले का झूठा आरोप। रोहिणी आचार्य अक्सर सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहती है। इन दिनों सोशल मीडिया पर वे अपने पिता लालू यादव को लेकर काफी इमोशनल नजर आ रही हैं। उन्होंने सोशल मीडिया पर लालू यादव की एक तस्वीर साझा करते हुए उनके ऊपर घोटाले को लेकर जो जांच शुरू हुई थी उससे संबंधित बातें साझा की। उन्होंने लिखा कि उनके पिता को झूठे केस के मुकदमे में फंसाने का सिलसिला शुरू हो गया है। घोटाले के जनक बरी हो चुके हैं, जिन्होंने घोटाले को उजागर किया से मुजरिम हो चुके हैं। बता दें कि सीबीआई द्वारा आईआरसीटीसी मामले के घोटाले में लालू यादव पर लगे आरोपों की जांच फिर से शुरू होने वाली है। सम्राट चौधरी का दावा, बिहार में नफरत फैलाने की कोशिश कर रही नीतीश लालू की पार्टी। सम्राट चौधरी जो कि बिहार विधान परिषद में नेता प्रतिपक्ष, उन्होंने महागठबंधन नेताओं के जहरीले बयान पर हमला किया है। उन्होंने कहा है कि जदयू और राजद जातीय विद्वेष और धार्मिक उन्माद फैलाने की बिहार में साजिश रच रहे हैं। वोट वोटों के ध्रुवीकरण और तुष्टिकरण की नीति को सत्ता के हिस्सेदारों द्वारा इन छोटे बड़े भाइयों की साजिश अगड़े और पिछड़े की भावना को उभार कर बिहार में भाईचारे के माहौल को विद्वेषपूर्ण बनाना है। साथ ही साथ उन्होंने यह भी कहा कि राजद जदयू के नेता इस तरह के विवादित और नफरत फैलाने वाले बयान नीतीश और तेजस्वी यादव के सह पर ही दे रहे हैं।
बीजेपी में शामिल होने की अटकलों पर उपेंद्र कुशवाहा का जवाब। जदयू के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा बीते दिन दिल्ली से पटना लौटने के बाद अपने बीजेपी में जाने की अटकलों पर पूर्ण विराम लगा दिया है। उन्होंने उन्होंने बता दिया है कि वे जेडीयू में ही है, न कि बीजेपी में, लेकिन इसके साथ ही उन्हें पार्टी के कमजोर होने की भी चिंता है। उन्होंने कहा कि वह इस बारे में जरूरत होने पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी से जरूर बात करेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि रूटीन चेकअप के लिए दिल्ली AIIMS में उपेंद्र कुशवाहा के भर्ती होने के बाद उनसे अस्पताल में ही कई बीजेपी के नेता मिलने आए थे, जिसके बाद राजनीतिक गलियारों में यह कयास लगाए जाने लगे थे कि उपेंद्र कुशवाहा जदयू को साथ छोड़ बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। राजस्व मंत्री पर बोले जदयू नेता नीरज कुमार। जदयू के प्रमुख प्रवक्ता और विधान पार्षद नीरज कुमार के द्वारा राजद कोटे से नीतीश कुमार की कैबिनेट में राजस्व मंत्री आलोक मेहता के विवादित बयान को लेकर अपनी प्रतिक्रिया दी गई है। बता दें कि नीरज कुमार ने कड़े शब्दों में कह दिया है कि आलोक मेहता के पास इतिहास का ज्ञान नहीं है। इस तरह की बयानबाजी देने से पहले वह उसकी जानकारी हासिल कर ले। अगर हमारे पूर्वजों को कोई अपमानित करता है तो यह हम बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि राजद के नेता बिना किसी जानकारी के गलत बयानबाजी कर रहे हैं। जो लोग जाति व्यवस्था पर अपनी टिप्पणी दे रहे हैं उन्हें पहले एक बार जाकर इतिहास पढ़ लेना चाहिए। प्रशांत किशोर ने सीएम नीतीश पर कसा तंज। राजनीतिक रणनीतिकार प्रशांत किशोर ने अपनी जन सुराज पदयात्रा के दौरान गोपालगंज में एक सभा को संबोधित करते हुए नीतीश कुमार पर तंज कसा। उन्होंने कहा कि 2014 में जब नीतीश कुमार की पार्टी से केवल दो एमपी बन पाए थे तो उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। उस समय नीतीश कुमार खुद चुनाव नहीं हारे थे, लेकिन फिर भी उन्होंने पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष से अपना इस्तीफा दे दिया था और आज के समय में वह नीतीश कुमार बुरी तरह हराने के बावजूद भी अपना मुख्यमंत्री का कुर्सी नहीं छोड़ना चाहते हैं। वह अपनी कुर्सी पर फेविकॉल लगाकर चिपके हुए हैं। जब 2020 के चुनाव में उनकी पार्टी को मात्र 42 सीटों पर जीत मिली थी, उस समय नीतीश कुमार ने कोई ना कोई जुगाड़ लगाकर कभी भाजपा का हाथ पकड़कर तो कभी राजद का हाथ पकड़कर अपनी कुर्सी पर जमे हुए हैं। नीतीश कुमार अब राजनेता के तौर पर वह नहीं रहे जो पहले थे। उन्होंने कहा कि जिस नीतीश कुमार की मदद मैंने 2014-15 में की थी वह बहुत आदर्श वाले व्यक्ति थे, लेकिन आज के नीतीश कुमार अपनी कुर्सी से चिपके रहते हैं और यही कारण है कि अब मैं उनका साथ नहीं देता। एयर इंडिया से सस्ते में करें हवाई यात्रा। अगर आपने अभी तक हवाई यात्रा नहीं की है और सस्ते में हवाई यात्रा का मजा लेना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। दरअसल गणतंत्र दिवस के मौके पर विमानन सेवा एयर इंडिया के द्वारा अपने देशवासियों के लिए एक धमाकेदार ऑफर पेश किया गया है, जिसके तहत आपको भारत के उनचास से अधिक शहरों में हवाई यात्रा करने का मौका मिलेगा, वह भी बिल्कुल सस्ते में। कंपनी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार हवाई यात्रा की शुरुआती कीमत सत्रह सौ पाँच रुपए से है। इस बात की जानकारी एयर इंडिया के द्वारा अपने ट्विटर अकाउंट पर शेयर करके दी गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ऑफर एक फरवरी से तीस सितंबर तक भारत में घरेलू नेटवर्क पर यात्रा के लिए लागू होंगे। आईसीसी ने 2028 ओलंपिक के लिए छह टीमों की स्पर्धा कराने की सिफारिश की। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी कि आईसीसी के द्वारा लॉस एंजलिस 2028 ओलंपिक में खेलों के आयोजन करने वाले समिति से सिफारिश की गई है। बता दें कि आईसीसी ने आयोजन समिति से सिफारिश करते हुए कहा है कि पुरुष और महिला वर्गों के लिए छह टीम की टी ट्वेंटी स्पर्धा कराई जाए, क्योंकि अभी भी आईसीसी को उम्मीद है कि 2028 ओलंपिक में क्रिकेट को भी शामिल किया जा सकता है। हालांकि क्रिकेट को ओलंपिक में शामिल किए जाने का फैसला अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के द्वारा अक्टूबर में लिया जाएगा।
भारत के इतिहास में आज की तारीख है बेहद खास। पंद्रह में हुए टेरिकोटा के युद्ध में हिंदू साम्राज्य विजयनगर का पतन हुआ। भारत में 1920 में एयर मिल एवं वायु परिवहन सेवाओं की शुरुआत हुई। इंदिरा गांधी उन्नीस सौ छियासठ में भारत की प्रधानमंत्री बनी। भगवान गौतम बुद्ध के नगर कपिलवस्तु को उन्नीस सौ छिहत्तर में खुदाई में खोजा गया। जनता पार्टी का गठन उन्नीस सौ सतहत्तर में हुआ। मध्य प्रदेश में गोवंश वध पर दो हज़ार चार में पूर्णतः प्रतिबंध लागू हुआ। फिल्मी और टेलीविजन कार्यक्रमों में धूम्रपान दृश्यों पर लगा प्रतिबंध दो हज़ार नौ में समाप्त हो गया। तेईस जनवरी अठारह सौ नौ को भारतीय स्वतंत्रता सेनानी वीर सुरेंद्र भाई का जन्म हुआ। आज ही के दिन को कुष्ठ नारायण अभियान दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे ट्रेनें रद्द होने के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे ट्रेनें रद्द होने के बारे में। दरअसल इंडिया टुडे फैक्ट चेक ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि एक न्यूज बुलेटिन का वीडियो खूब शेयर हो रहा है, जिसके जरिए कहा जा रहा है कि इकतीस मार्च तक के लिए सभी ट्रेनों को रद्द कर दिया गया है। इंडिया टुडे फैक्ट चेक ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि वायरल हो रहा न्यूज बुलेटिन का वीडियो तकरीबन तीन साल पुराना है। हाल फिलहाल में ट्रेनों को मार्च तक के लिए रद्द करने जैसा कोई फैसला नहीं लिया गया है। इंस्टाग्राम ने पेश किया क्वाइट मोड। लोगों का समय वेस्ट ना हो और उनका टाइम मैनेजमेंट बेहतर हो, इसलिए इंस्टाग्राम ने एक नया फीचर क्वाइट मोड ऐप पर लॉन्च किया है। इसके तहत लोग अपने आप को बेहतर तरीके से व्यवस्थित रख पाएंगे। क्वाइट मोड के जरिए यूजर्स इनकमिंग अलर्ट को साइलेंट और डायरेक्ट मैसेज या डीएम को ऑटो रिप्लाई कर सेट कर पाएंगे। इस तरह ये फीचर आपको ऐप से दूरी बनाए रखने में मदद करेगा और आप दूसरे कामकाज में कॉन्सेंट्रेट कर पाएंगे। जैसे ही आप इस फीचर को ऑन करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिलना बंद हो जाएंगे, जिससे आपका ध्यान मोबाइल की तरफ नहीं जाएगा। क्वाइट मोड ऑन करने के बाद अगर कोई व्यक्ति आपको मैसेज करता है तो उन्हें ऑटोमेटिक रिप्लाई हो जाएगा कि आपका अकाउंट अभी क्वाइट मोड में है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है कुश कुमार यादव, रंजीत मिश्रा, अनवर करीम खान, शंकर मुखिया, नयन प्रकाश यादव, जीवनाथ मंडल, कन्हैया कुमार, नुसरत बनो, मृत्युंजय कुमार, दीपक कुमार, कुमारी संजना, उमेश ऋषिदेव, रंजीत सिंह। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, सरस्वती पूजा को लेकर आपके क्षेत्र में क्या तैयारियां चल रही है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।